गुड मॉनिक एवरीबडी आज हम नीड फॉर सेकंड ग्रीन रेविल्यूशन यानि दृतिय हरित क्रांति की आवशक्ता की बारे में चड़्चा करेंगे जैसा कि हम सब को पता है कि जो करेंट स्टेट अव अग्रिकाल्चर है भारत में इस दिसल्ट आफ ग्रीन रेविल्यूशन जो की इसको पूरा करने में काफी सीमा तक मदद की है रितकरांती नहीं और यह जो प्रोग्रेस सेक्योरिटी है अब देखें इसकी इसकी इस और पूर्टी जो है इसके भी कुछ लागत है जो कि हमको चुकानी पड़ेगी और ग्रीन रेवल्यूशन जो है अरितकरांती जो है उसने रैंपेंटली यूज किया था किसका फटिलाइजर्स का और केमेकल्स का और विच मेंड फूर्ड एंड वाटर टॉक्सिक तो सम एक्सटेंट और जिससे सब्सक्राइजर्स का जो है उसने अने जो क्रॉप्स है उनके पर हेक्टेर जो इल्ड है उसको कंटिन्यूसली बढ़ाया है और जो पर टेर है पर राइस वस्मेरली वन टन अन नाव इट संथ ओवर थी तन्स इंक्रेस अफ वीट इस अरूप फॉर्ट तन्स इस इंक्रेस वस्टिमेंटल ओर आल थे यह उस्मूर अन्मूर क्लिवेटेड एरिया केप अंडर केप कमिंग अंडर इंडियर्रिगेशि अब दीरे जो प्रोड़क्टिविटी ग्रोथ है अपादकता हैं वह भी दिरे दिरे फ्लाटन हो रही है कम हो रही है वी हैव सीन देखे कि जो इंक्रेसिंग कॉस्ट है फर्टिलाइजर की यह एक तरह से क्रेशी की लागत को बढ़ाते हैं और पूड कई बार जो हता है ख अद gate G7 Mac जो है वित्टी में जो नीardonेट होते हैं हो दिरे दिरे खतम हो रहे है तो में हम क्या सकते हैं कि जो जो ओरीजिनल जो टरीके अपनाय गयी टेव उस्ट वह एक तरह से दिडे दिरे वो अंत उनका पूर रहा है और अब और अब जो येल्ट्स है इंडियन हैं डिम बिलो स्टिल फार बिलो वर्ड एवरेज और हमारे जो पॉलिसी वेकर्स हैं उनको अब और कोई और तरीका अपनाना पड़ेगा ताकि हमारी क्रेशी जो है वर्ड एवरेज के नजदीक आ सके करेंट स्टेट ऑफ एगरिकल्चर है वो किसी भी तरह से जो है सस्टेनेबल नह क्याते हैं और अल्मोस्ट हर करेंट जो पॉलिसी है उसको हम कवर कर सकते हैं ग्रीन रेवल्यूशन सेकंड ग्रीन रेवल्यूशन की क्याटेग्री में और इंडिया इंडिया रेवल्यूशन क्यों फिर्सली देखिए टु ब्रिंग फूर्ड सिक्योरिटी तो इस बिलियन प्लिस पॉपलेशन एक तरह से जो है खादिया सुरुष्या दी जा सके बढ़ती वी जो जैन संग्या है उसको फिर टू रिमूर टेस्ट्रेस ओफ फार्म धी जो किसान वर्ग जो है सीमांत प्रशच जो है उनकी जो मिजरी है डिस्ट्रेस है घ्रीबी है उसको दूर करने के लिए और फिर एक और है बात है तो मेकिट्स अग्रिकाल्चरल ग्लोबली कॉम्पटिटिव हमारी जो क्रशी है उसको विश्वस्तर तक लाने के लिए भी हमको second green revolution की जरूरत है फिर to achieve these goals देखिए yield rates of food grains, pulses, oil seeds, daring and poultry, horticulture crops and vegetables need to be enhanced इस सब के लिए इनकी जो है उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा फिर forward backward linkages of agriculture जो है technology के साथ food processing industry के साथ उसको हमको strengthen करना पड़ेगा और इसके साथ ही हमको जो soil है we will need to match soil to seeds and produce product to market high productivity and better value addition by agro processing are its key parameters तो एक तरह से जो high productivity है अलगलग पसलों के संदर्ब में और better value addition जो है agro processing के द्वारा यह सब इसके key parameters है फिर the change in farmers mindset is also necessary farmer एक किसान की जो सोच है उसमें पी बदलाव बहुत ज्यादा जरूरी है a farmer typically believes that their role or role is limited to growing crops only भारत का जो किसान है हुए सोचता है कि उसका जो रोल है इस किवल फसले उगारे तक ही है बल्कि जबकि इसकी जगे दी मस्ट भी realized that their scope can increase from grain production to food processing and marketing तो किसान को अब व्यवसाय क्रशी की और बढ़ना होगा फूड प्रोसेसिंग खाद्य प्रसंसकरण और उसके विपड़न की जो बहतर जो तरीके हैं उसकी विजानकारी उसको हासल करनी होगी तो जो प्राक्रतिक रूफ से जो जो सुविधाय उपलब्द है उसके अनुसार जो है फसले लगानी होंगी 2011 में जो अग्रिकल्श्र सेक्टर था वो एक तरह से दोराहे पर था और इट वसाट क्रॉस रोड्स विद राइजिंग डिमांड फूर फूड आइटम्स एक तरह जो खादी कीमते हैं वो बढ़ रही थी और रिलेटिवली दूसरी तरफ स्लोर सप्लाइर रिस्पॉंस था बहुत सारी कमोडिटीज में और इस कारण से जो है फूड इंफलेशन जो है काफी फ्लक्टुएशन आया प्राइजेज में और फूड इंफलेशन जो है वो हुआ और फूड सेफ्टे नेट फॉर इच इंडिया सिटेजन रिक्वाइर इन हैंस्ट एक्री कैल्स प्रॉड और प्रॉडक्टिविती को बढ़ाना पड़ेगा तर बिल्खी अक्रीशन प्रॉड क्रॉड इंडियन स्देंट वोसेट पॉड हमारी जो पॉडियाइशन है तो हम को जह है अग्री काल्चरल प्रॉड Green Revolution Anders fast fulfill attention है golden war production करने के लिए इसका क्रॉप्स है फ्रूट्स फ्रूट्स था जिसको कि हमने पहले Green Revolution में प्रतम हरित क्यानती में परեक्षाण नहीं दिया था, so the need for Indian agriculture should diversify from just crop farming, तो crop farming से हमको आगे बढ़कर दृत्ती हरित क्रांती में हमको livestock, fisheries, poultry, horticulture इन पर भी हमको emphasis या ध्यान दीना होगा, और इसके साथ-साथ जो है farm productivity और वो तो हम देखेंगे, ही farm productivity भी बढ़ाएंगे और साथ-साथ जो है agriculture को diversify करने की अब जरूरत है, तो special focus हमको देना होगा, rain fed जो areas हैं उनमें और ज्यादा productivity हम बढ़ाएं कैसे, और फिर increasing agriculture production and productivity is a necessary condition, एक necessary condition है not only for ensuring national food security, but also for sustaining the high levels of growth, तो higher levels of ब्रद्धी दरे हैं आर्थिक विकास की उसको बनाए रखने के लिए भी, जो है हमको agricultural जो अकरशी जो उत्पादन है और जो उत्पादता है उसको हमको बढ़ाना होगा, यही second green revolution, इसलिए second जो green revolution है अध्रतिय हरित्रांती है उसकी आभशक्ता है, और यह सब कैसे संबब होगा, यह सब हम कैसे संबब कर पाएंगे, जब हम technology gap जो है agriculture में उसको हम खतम कर सेके और जो है क्रशी किसानों को उनकी उत्पाद का उच्छत मूली हम दिला सके, इसके लिए हमको जो छोटी क्रशक है, इसके जो है उनके द्वारा जो है agriculture जो ग्रशी उत्पादता है और जो सुखी खेती के जो तरीके हैं उनको हमको बढ़ावा देना होगा, और उसके साथ ही हमको ध्यान रखना होगा कि जो हमारी जो मिट्टी की जो उबढ़ता है और जो पानी के हमारी जो स्रोथ है जल संसाधन जो है उसको भी हमको साथ में हम उसका स्रेक्शन कर सेकी. This demands proper coordination, implementation and monitoring of the support policies in addition to allocation of resources. इसके लिए जो है proper coordination की जरूरत है, implementation और monitoring, support policies उनकी जरूरत है और allocation of resources के साथ हमको इन सब बातों पर ध्यान देना होगा. तो जो second green revolution है दृति हरित करांती है, what it aims at? It aims at information technology revolution, इसमें सूचना जो तक्नी की करांती है, उसका समावेश है, बायो टेक्नलोजी revolution, बायो टेक्नलोजी revolution का समावेश है, फिर research and development and targeting of specific crops, special crops की तरफ जो ध्यान देना है, जो की हमारी जो है commercial या व्यवसाईखेती का रूप दे सके हमारी क्रेशी को. Information technology की जहां तक बात है, तो information technology will create awareness in the farmers, introduce them with more cost efficient technologies, जो cost efficient कम लागत वाली जो तक्नीके हैं, उनकी information किसानों को provide करेगी and एक और चीज़ जो है, वो है, it will enable them to choose among different alternatives, क्या-क्या उनके पास alternatives, उपलब्द हैं किसानों के पास, उनके बारे में उनकी जानकारी बढ़ाएगी, ताकि वो सोच समझ कर appropriate जो टेक्नीक है रशी शेत्रे में वो लागू कर सके, it is in fact a support service like customer care, एक customer care के support की तरह services है, where information deficit on part of farmer will be addressed, तो किसानों को जहां उनकी जो जानकारी है, जो लैक कर रही है, उसके बारे में उनको aware किया जाएगा, Thank you.